हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Google Pixel 6a के बारे में और इसको कंपेयर करेंगे आईफोन के साथ। ओके, और बॉक्स का साइज़ आप देख सकते हैं iPhone 14 pro max जितना ही साइज़ है और बहुत ही छोटा सा पैकेजिंग है। सो क्विकली मैं इसको अनबॉक्स कर देता हूँ आपके लिए। और ये है Google Pixel 6a और इसको थोड़ा साइड में रखते हैं। अभी देखते हैं इसका जो केबल है ये है type C to type C cable और ये है ओ टी जी अडोप्टर। आपको ओ टी जी कनेक्शन करना है और एक्सटर्नल डैग वगैरह कनेक्ट करना है और एक है सिम इजेक्टर टूल और वारंटी कार्ड वगैरह। बाकी बॉक्स में कुछ है नहीं। और इसका जो डिज़ाइन है वो अलग गूगल पिक्सल जैसा ही है और पीछे दो कैमरा है और एक फ्लैश लाइट है। बाकी ये प्लास्टिक से बना हुआ है, साइड में शायद कुछ मेटल लगा हुआ है बट पीछे का जो बैक कवर है वो प्लास्टिक है। और ये पेपर पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है अनडिस्प्ले फिंगरप्रिंट के साथ आता है और थोड़ा कर्व जैसा इसका ग्लास है फ्रंट में देख सकते हैं और काफ़ी थिन है, लाइट वेट है। साइड में जो है सिम इजेक्टर टूल और सिग्नल रिसीवर के लिए है दो। और राइट साइड में आप देख सकते हैं एक power on off button and volume rockers और नीचे दो स्पीकर्स, वन स्पीकर, एक माइक्रोफोन और टाइप सी, और ऊपर भी और एक स्पीकर है, डुअल स्पीकर। और बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही अच्छा लग रहा है इसको और यूज़ करने में अच्छा लगेगा। कर्वी डिज़ाइन है। तो ये लेफ़्ट में जो है iPhone 14 pro max है, दोनों का साइज़ डिफरेंस देख सकते हैं। ये 6.1 इंच का है स्क्रीन गूगल पिक्सल, वो है 6.7 इंच का, तो वो बहुत हैवी लगता है आईफोन। तो मुझे ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा। फ्रंट में जो प्रोटेक्शन है वो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 है और इसका जो Battery है 4410 Battery है एम एच। और अभी क्विकली इसको स्विच ऑन कर लेता है। तो अभी ये बूट होगा, बूट होने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा मे बी। ओके, तो अभी मैं वीडियो को थोड़ा स्किप कर लेता हूँ। तो इधर आप सेटिंग भी कर सकते हैं, display साइज़, फॉन्ट साइज़, आपका जो स्टार्टिंग फ़ोन को ऑन करने के बाद ही सेटिंग आ जाता है। ओके, सिम के लिए, वाईफाई के लिए कनेक्ट करने के बाद। और इसका जो कैमरा है उसका डुअल 12 मेगापिक्सल कैमरा है, एक वाइड है, एक अल्ट्रा वाइड है और एक फ्लैश है। ओके, और टेंसर गूगल का खुद का चिपसेट जो है टेंसर ऑक्टा कोर प्रोसेसर वो भी है इसमें लगा हुआ है। और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल कैमरा है और डायरेक्ट आप कॉपी कर सकते हैं दूसरे एंड्रॉयड फ़ोन से। और इसका जो ऑन display फिंगरप्रिंट है उसको आप बूट के टाइम ही सेट कर सकते हैं।
तो ये है Google Pixel 6a on हो गया। अभी इसका एक आ रहा है एंड्रॉयड थर्टीन को अपडेट करने के लिए। ओके, इन बाय डिफ़ॉल्ट ट्वेल्व था, इसको भी मैंने डाउनलोड कर दूंगा थोड़ी देर में। ओके, इसमें बहुत सारे ऑप्शन है। मैं दूसरा जो वीडियो बनाया हूँ उसमें मेंशन किया हूँ अच्छे से कि एंड्रॉयड थर्टीन कैसे काम करता है और क्या-क्या नया नया फीचर्स है। ओके, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो ये एंड्रॉयड थर्टीन इंस्टॉल हो रहा है अभी। और एंड्रॉयड थर्टीन के बाद सिक्योरिटी अपडेट भी आया था मार्च का, वो भी मैंने उसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर दिया हूँ। सो, अभी ये है एंड्रॉयड वर्जन थर्टीन, आप देख सकते हैं। और बाकी बहुत सारे एप्लीकेशन का अपडेट भी आया ऑन करने के बाद, तो वो भी आप अपडेट कर सकते हैं। और इसका जो स्टोरेज है total one twenty eight G B है और रिमेनिंग जो है one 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 G B का है। बाकी एप्लीकेशन वगैरह सिस्टम यूज़ कर रहा है। और मैं अभी फोर के वीडियो सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड में अभी प्ले करूँगा। अब अच्छे से स्मूथली चल रहा है video. Q L E D display है इसका, काफ़ी अच्छा display है, फुल ब्राइटनेस में है, तो बिल्कुल भी लैग नहीं है। सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड अच्छे से चल रहा है। एच डी आर display. अभी मैं कंपेयर करूँगा इसको आईफोन के साथ और display का डिफरेंस देख सकते हैं। आईफोन थोड़ा सा ब्राइट है और वाइब्रेंट है, वो सेम क्वालिटी में है Google Pixel 6 से, बट ब्राइटनेस थोड़ा सा कम है। बट ऐसा नहीं कि बहुत ही ख़राब है, लेकिन काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है Google Pixel 6 है, तो बिल्कुल भी लैग वगैरह नहीं है। और दोनों का व्यूइंग एंगल भी काफ़ी अच्छा है और display के मामले में भी काफ़ी अच्छा display दिया है Google Pixel 6a ने। और कैमरे के बारे में बात करेंगे तो अभी मैं कंपेयर करूंगा iPhone 14 Pro Max के साथ। लेफ्ट में देख सकते हैं Google Pixel 6 है, राइट में आईफोन है। तो Google Pixel 6 ने डायनामिक रेंज काफ़ी अच्छा किया है, बट डिटेल जो है आईफोन में थोड़ा ज़्यादा है। और लेफ़्ट में देख सकते हैं गूगल पिक्सल, राइट में आईफोन। आईफोन का जो वन एक्स है वो थोड़ा वाइड फ़ोटो खींचता है और गूगल पिक्सल है जो थोड़ा कूल टोन में है। और सेम इधर भी सेम है, आईफोन जो है थोड़ा वार्म टोन, गूगल पिक्सल जो है कूल टोन। आईफोन का डिटेल काफ़ी अच्छा है। मैं टू एक्स जूम किया था, दोनों का टू एक्स जूम है और काफ़ी अच्छा दोनों परफॉर्म किया है। बट आईफोन में जो है नॉइज़ थोड़ा कम है। और गूगल पिक्सल काफ़ी लो प्राइस है, फोर टाइम्स लो प्राइस है आईफोन से, बट फिर भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। ये एक है पैनोरमा शॉट। पैनोरमा शॉट में दोनों काफ़ी सिमिलर दिख रहे हैं, थोड़ा कलर का डिफरेंस है कूल और वार्म टोन में, और डायनामिक रेंज भी दोनों का एग्जैक्ट सेम है। और डिटेल जो है थोड़ा आईफोन में अच्छा है। और ये है वीडियो सैंपल, दोनों फ़ोन का। और गूगल पिक्सल जो है वो थोड़ा क्लोज जूम करके लेता है वीडियो स्टेबल करने के लिए। और आईफोन का वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्टेबल है, Google Pixel 6a से भी ज़्यादा स्टेबल है। और दोनों का डायनामिक रेंज भी सेम है। और जूम मैंने दोनों को टू एक्स जूम किया था। और आईफोन में नॉइज़ बहुत कम है और दोनों को वन एक्स कर पाया, बट जब पॉइंट फाइव एक्स किया तो गूगल सिक्स ने पॉइंट फाइव एक्स कर दिया डायरेक्टली वीडियो के में भी। बट आईफोन वो फीचर अभी तक नहीं है वन एक्स से पॉइंट फाइव। और Google Pixel 6a जो है वो स्ट्रगल करता है लो लाइट में। आप देख सकते हैं मैं लैम्प का पिक्चर ले रहा हूँ, एक वर्टिकल लाइन जैसा चल रहा है मेरे स्क्रीन के ऊपर। ओके, इवन फ़ोटो लेने के बाद भी सेम रिजल्ट है, बट वो जो राइट में आईफोन है उसमें वो नहीं है। लेफ्ट में जो है गूगल पिक्सल उसमें वर्टिकल लाइन्स आ रहा है। ओके, सेम इधर भी लो लाइट में आईफोन का डिटेल देखो, काफ़ी अच्छा डिटेल है। गूगल पिक्सल का नॉर्मल लेंस से लिया हूँ, बिल्कुल डिटेल नहीं है। अब जो नाइट मोड में लिया तभी अच्छा डिटेल आया, बट आईफोन क्लियरली बीट करता है Google Pixel 6a को लो लाइट कंडीशन में। अभी देखते हैं सेल्फी के बारे में। सेल्फी Google Pixel 6 में काफ़ी अच्छा लगता है मुझे सेल्फी, और उसे बहुत सारे जो है फीचर्स है वो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्या-क्या फीचर्स है, क्योंकि ये वीडियो बताऊंगा बहुत लेंथी वीडियो हो जाएगा। बहुत ही काफ़ी अच्छा फीचर्स गूगल पिक्सल में मुझे देखने को मिला जो कि आईफोन में बिल्कुल भी नहीं है, तो वो, वो वाला सब कुछ मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और उसके बाद बैटरी के बारे में बात करेंगे। मैं 534 में 11% चार्ज था, आप देख सकते हैं, और 828 आफ्टर 3 आवर्स, सो 92% चार्ज हुआ है अभी, और बाकी थर्टी, थर्टी मिनट्स और लगेगा टाइम चार्ज होने में। तो चार्जिंग थोड़ा स्लो लगा मुझे, और बहुत सारे फीचर्स है, थीम्ड आइकन वगैरह, वो आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको क्लियरली क्या क्या फीचर्स है, तो आप टिप्स एंड ट्रिक्स में देख सकते हैं। तो ये था video Google Pixel 6a में। Thanks for watching.